डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का CITY MONTESSORI SCHOOL SIWAN के इस यूट्यूब चैनल पर आज के बायोलॉजी क्लास में, जिसमें मैं आप सभी को क्लास नाइन्थ सीबीएसई के बायोलॉजी का पहला chapter cell the fundamental unit of life का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ, जो कि है Cell membrane या कह सकते हैं Plasma membrane या कह सकते हैं Plasma lemma। देखो, हम सभी ये पहले से ही जानते हैं कि सभी सेल जो है, चाहे वो प्रोकैरियोटिक हो या फिर यूकैरियोटिक हो, वो एक बहुत ही पतले और डेलिकेट मेम्ब्रेन से घिरे होते हैं। उसी पतले और डेलिकेट मेम्ब्रेन को हम लोग Cell membrane या फिर Plasma membrane कहते हैं। अब ये जो Plasma membrane है या Cell membrane है, इसका एक तीसरा भी नाम है Plasma lemma या फिर इसको Cell membrane भी कहते हैं, जैसे कि मैंने अभी अभी बताया था। देखो, ये जो Plasma membrane है ये इतना पतला होता है कि इसको हम लोग लाइट माइक्रोस्कोप के अंदर नहीं देख सकते हैं। और साथ ही साथ ये भी ध्यान रखो, चूंकि ये जो है सेल के, मतलब जो सेल होते हैं उनको जो है स्टेबल रखने में, यानी कि उसके स्टेबल स्टेट को मेंटेन करने में जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक बहुत ही वाइटल रोल प्ले करता है। यही कारण है कि इसको बिना मारे, यानी कि सेल को, सॉरी, इसको कहने का मतलब कि सेल को बिना मारे जो है इसको हम लोग रिमूव नहीं कर सकते हैं, यानी कि बिना सेल को मारे हम Cell membrane को रिमूव नहीं कर सकते हैं, क्योंकि Cell membrane जो होता है वो सेल के स्टेबल स्टेट को बनाए रखने में बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है, बहुत ही वाइटल रोल प्ले करता है। साथ ही साथ इसका वर्क का बात करेंगे तो देखो, ये जो है फिजिकली साइटोप्लाज्म को, यानी जिस सेल का ये भाग है उसके साइटोप्लाज्म को क्या करता है कि अपने चारों तरफ के, यानी कि उस सेल के चारों तरफ का जो सेलुलर इन्वायरमेंट है उससे सेपरेट करता है, यानी कि उससे जो है इसको अलग करता है। सिंपल समझ लो कि Cell membrane जो होता है ना, वो, वो अपने अंदर के साइटोप्लाज्म को दूसरे सेलों से सेपरेट करके रखता है। अब उम्मीद करता हूं कि ये बात आपको समझ में आ गया। अब चलिए बात करते हैं Cell membrane के बारे में कुछ और चीजें। देखो, ये जो होता है ये लिपिड के मॉलिक्यूल, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, तो ऐसे इन तीनों ही लिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट, इन तीनों के मॉलिक्यूल का जो है एक फ्लूइड मोजाइक असेंबल होता है, असेंबली होता है, ऐसा समझ लो आप लोग, ठीक है। यानी कि ये आपस में असेंबल होकर के और फिर जो है बनाते हैं Cell membrane को, ठीक है। आगे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये भी ध्यान रखो कि ये जो है बहुत ही ज्यादा पतला, साथ साथ जो है ये जीवित और डायनेमिक सेलेक्टिव ट्रांसपोर्ट बैरियर होता है। प्लांट में अगर बात करेंगे तो Plasma membrane जो होता है वो आपका सेल वॉल और साइटोप्लाज्म इन दोनों के बीच में होता है। जबकि अगर हम लोग बात करते हैं एनिमल में, तो एनिमल में जो ये Plasma membrane होता है ये सेल का सरफेस बनाता है, यानी कि सेल का चारों तरफ का बाउंड्री बनाता है, बाहर का भाग बनाता है। केमिकली अगर हम लोग बात करेंगे अगर हम लोग एक सेकेंड वेट कर लो, चलो बस, ओके, थोड़े से परेशानी। चलो तो मैं बोल रहा था कि केमिकली अगर हम लोग बात करते हैं ये जो Cell membrane पढ़ा रहा हूँ इसका कंपोजिशन का, तो इसका केमिकल कंपोजिशन जो है कुछ इस प्रकार से है। ये जो है पचहत्तर परसेंट फास्फोलिपिड से बना होता है, तो वहीं पचास परसेंट जो है प्रोटीन से मिलकर बना होता है। साथ ही इसमें कोलेस्ट्रॉल होते हैं, कार्बोहाइड्रेट भी होते हैं। तो ये चार इसके जो है इंग्रेडिएंट्स हैं, यानी कि इसके जो है अवयव हैं जिससे मिलकर के ये बनता है, ठीक है। अब ध्यान ये भी रखना है आप लोगों को कि चार प्रकार के, मतलब देखो लिपिड जो है ना उसको चार मुख्य प्रकार में बांटा गया है, मेजर क्लासेस में जो है डिवाइड किया गया है, ठीक है, जो कि Plasma membrane के अंदर में पाए जाते हैं। वो कौन कौन से देखो, वो हैं ग्लाइकोलिपिड्स, एस्टेरॉल्स हैं, इसके अलावा जो है फॉस्फोलिपिड्स हैं, और साथ साथ जो है एस्फिंगोलिपिड्स हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। एक चीज ध्यान रखो कि ये जो कोलेस्ट्रॉल का जब बात आता है ना, तो कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो काफी मात्रा में होता है किसमें, तो ये जो है एनिमल सेल में होता है। बट अगर बात करेंगे हम लोग, अगर एनिमल कहने का मतलब मैमल, ठीक है, सॉरी एनिमल नहीं बोल करके हम लोग मैमल बोलेंगे, ये बेहतर रहेगा, ठीक है। तो मैमेलियन जो भी सेल होते हैं ना उसमें जो है कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है, जैसे हम लोग हैं, ठीक है, तो हम लोग के अंदर में कोलेस्ट्रॉल होता है। जबकि प्रोकैरियोटिक जो सेल होते हैं ना उन सभी के अंदर में जो है ये कोलेस्ट्रॉल नहीं पाया जाता है। अब देखो जो Cell membrane के अंदर में प्रोटीन का बात हो रहा था कि इसमें प्रोटीन होते हैं पचास परसेंट, तो इन प्रोटीन के पोजीशन के अकॉर्डिंग जो है इनको दो कैटेगरी में बांटा गया है। एक है इंट्रिंसिक प्रोटीन और दूसरा है extrinsic protein, sorry extrinsic sorry extrinsic protein, या फिर कह सकते हैं हम इसको पेरिफेरल प्रोटीन, और एक दूसरा जो प्रोटीन था वो था इंटीग्रल प्रोटीन। यानी सिंपल समझ लो कि देखो यहाँ पे हालाँकि बता ही दिया है, मैं बता देता हूँ। देखो एक्टो प्रोटीन कह लो या फिर एक्सट्रिंसिक प्रोटीन कह लो या फिर पेरिफेरल प्रोटीन कह लो, ये उसको बोलेंगे हम लोग जो कि Plasma membrane के बाहर वाले भाग की तरफ में होगा। और दूसरा इंडो प्रोटीन या फिर एक इंट्रिंसिक प्रोटीन या फिर इंटीग्रल प्रोटीन, वो प्रोटीन होगा Plasma membrane का जो कि Plasma membrane के इंटरनल पार्ट की तरफ में होगा, ठीक है। तो आपने जाना कि पोजीशन के आधार पर Plasma membrane के अंदर में जो प्रोटीन होते हैं उनको दो कैटेगरी में बांटा गया है। अब वहीं अगर हम लोग बात करते हैं इसके फंक्शन के आधार पर, यानी कि Plasma membrane के अंदर में जो प्रोटीन होते हैं उनके काम के आधार पर बांट किया जाएगा, तो इसको तीन भागों में बांटे हुए हैं। एक है स्ट्रक्चरल प्रोटीन, दूसरा है एंजाइमेटिक प्रोटीन और तीसरा है ट्रांसपोर्ट प्रोटीन। अब इनके बारे में भी थोड़ा बहुत हम लोग जानते हैं। जैसे देखो यहाँ पर जो स्ट्रक्चर दिखाया जा रहा है ना, ये एक्चुअली जो है प्ला, Plasma membrane का दिखाया हुआ है, देख सकते हो यहाँ पे बड़ा बड़ा जो है आप लोगों को प्रोटीन दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक है? ये जो चैन है, ठीक है? और यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट का चैन दिख रहा है, यहाँ पर जो है, यहाँ पे छोटे छोटे बबल दिख रहे हैं ना, ये आपके जो है लिपिड है, यानी कि जो है ये दो ठो लेयर है, एक ऊपर का लेयर और एक नीचे का लेयर, यानी कि जो Plasma membrane या Cell membrane होता है वो बाई लेयर्ड होता है, दो ठो इसमें जो है लिपिड के लेयर होते हैं, जिसमें कि बहुत सारे प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स भी होते हैं, ठीक है? चलो, जैसे कि देखो यहाँ पे यहाँ पे दिखाया हुआ है इनर सरफेस, तो ये Plasma membrane का इनर सरफेस है, तो यहाँ पर जो ये प्रोटीन रहेगा ना, इसको हम लोग इंट्रिंसिक बोलेंगे या फिर जो है इंडो प्रोटीन बोलेंगे या फिर जो है इसको इंटीग्रल प्रोटीन बोलेंगे। अब ये आउटर सरफेस हो गया, तो ये आउटर सरफेस है, तो इधर की तरफ़ में जो भी यहाँ पे प्रोटीन रहेगा ना, उस प्रोटीन को हम बोलेंगे कि ये पेरिफेरल प्रोटीन है, या फिर बोलेंगे कि ये एक्सट्रिंसिक प्रोटीन है, या फिर कहेंगे कि इसको ये एक्टो प्रोटीन है। उम्मीद कर रहा हूँ कि ये समझ में आ गया बेस्ड ऑन पोजीशन। बट अभी जो हमें पढ़ना क्या है, तो हमें पढ़ना है कि ये जो तीन तरह का मैंने फ़ंक्शन के आधार पर प्रोटीन बताया था, इनके बारे में। देखो ट्रांसपोर्ट प्रोटीन के सबसे पहले बात करते हैं। ट्रांसपोर्ट प्रोटीन जो होता है ना, ये कुछ स्पेसिफिक सबस्टांसेस को जो है Plasma membrane से होकर के अंदर बाहर जाने को अलाउ करता है, ठीक है। देखो कार्बोहाइड्रेट जब एक्टोप्रोटीन से अटैच्ड होता है तो फिर वो जो है ग्लाइकोप्रोटीन बनाता है। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं, यही जो कार्बोहाइड्रेट है, अब ये एक्टोप्रोटीन से अटैच नहीं होकर के अगर जो है ये फॉस्फोलिपिड से, मतलब फॉस्फोलिपिड के पोलर इंड की तरफ़ में अटैच होता है, तो फिर ये जो है ग्लाइकोलिपिड्स बनाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखना है आप लोगों को। अब देखो जितना आपके सिलेबस में है ना, जितना आपको जानना चाहिए उतना ही जो यहाँ पे दिया हुआ है और उतना ही हम लोग पढ़ेंगे। अब इसके बाद जो है पेन पेपर टेस्ट आप लोग बना लोगे, यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है। मैं कुछ सेकंड रुक रहा हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट लेंगे और फिर पेन पेपर टेस्ट चार आप लोग बनाएँगे कॉपी में, और इसके बाद जो है अगले वीडियो लेक्चर में आप सभी को मैं पढ़ाऊंगा। सो आज के लिए इस वीडियो को पूरी पूरा का पूरा देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।